Namaskaar Dosto, मैं हूं Sachin और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel LUCKNOW SACHIN.9777। आज मैं आपके सामने ये सैमसंग गैलेक्सी वॉच का रिव्यू करने वाला हूं। ये वॉच मैंने तीन महीने पहले रिलायंस डिजिटल स्टोर LUCKNOW से ख़रीदी थी। तीन महीने तक मैंने इसको खूब रगड़ के इस्तेमाल किया है। उसके बाद में मैं आज आप लोगों के सामने इसका रिव्यू कर रहा हूँ। ये वॉच का बॉक्स है जिस पे ब्रांडिंग है, सैमसंग गैलेक्सी Watch 3 लिखा हुआ है। पीछे इसकी कुछ और जानकारी दी हुई है, जैसे इसका जो भी कोड वगैरह रहता है। ये 45 एम एम वाला वेरिएंट है जिसको मैंने परचेज़ किया था। L T forty, forty five, four point five M M L T version है ये। एल टी ई वर्जन में आप ई सिम इस्तेमाल कर सकते हैं और एक इसका दूसरा वर्जन आता है जो विदाउट एल टी ई होता है, वो केवल ब्लूटूथ पे काम करता है। तो इसमें मैं आपको ख़ास चीज़ बता दूं, अगर आप एयरटेल या जियो का पोस्टपेड कनेक्शन यूज करते हैं तो ही आप एल टी ई लें, अन्यथा आपको एल टी ई वर्जन लेने से कोई भी फ़ायदा नहीं होने वाला है, क्योंकि ये एल टी ई वर्जन में ई सिम सपोर्ट केवल एयरटेल के पोस्टपेड और जियो के पोस्टपेड पर ही अभी करता है। तो चूँकि मैं एयरटेल का पोस्टपेड कनेक्शन यूज़ करता हूँ इसलिए मैंने इसको लिया था, नहीं तो मैं भी ब्लूटूथ वर्जन ही लेता। तो आइए मैं आपको दिखाता हूँ इस वॉच को कैसी है ये। ये बॉक्स है, इसको ओपन करते हैं। इसके अंदर एक ये केस है जिसमें मैग्नेटिक चार्जर मिलता है। ये चार्जर है इसका, ये मैग्नेटिक चार्जर है, काफ़ी बढ़िया है। इससे आप अपने वॉच को चार्ज कर सकते हैं। और इसके अलावा अगर आपके पास वायरलेस चार्जिंग वाला फ़ोन है और वो रिवर्स चार्जिंग को सपोर्ट करता है तो भी आप उससे इस वॉच को चार्ज कर सकते हैं। ये ब्लैक कलर की वॉच है, 4.5 एम एम डायल के साथ में, और इसका जो Build Quality है काफ़ी अच्छा है। ये पूरा स्टील बॉडी में है, मजबूत। और ये इसमें जो डिस्प्ले है ये एमोलेड डिस्प्ले दिया गया है। ब्लैक कलर का लेदर स्ट्रिप है, लेदर की स्ट्रिप आपको इसमें मिलेगी। पीछे सेंसर्स दिए हुए हैं, काफ़ी सारे सेंसर्स इसमें हैं, जिसमें आपका कोविड के समय जो ज़रूरत पड़ती थी main oxygen sensor H P two O, वो आपको मिल जाएगा। उसके अलावा आपको और कई सारे फीचर्स मिलते हैं। वॉच में आपको काफ़ी सारे स्पोर्ट्स मोड मिलते हैं जिनको आप अपने तरीके से यूज कर सकते हैं। इनबिल्ट जीपीएस है इसमें, और हार्ट रेट सेंसर है इसमें, SpO2 sensor है इसमें, और आपको ECG और ब्लड प्रेशर मॉनिटरिंग का भी इसमें सपोर्ट मिलता है, जिसको आप यूज़ करके अपनी हेल्थ को ट्रैक कर सकते हैं। इसका सबसे अच्छा फीचर जो मुझे लगा वो स्लीप को आपकी जो ट्रैक करता है वो सबसे अच्छा मुझे लगा। आप कितनी देर सोए हैं, कैसे सोए हैं, क्या है, वो सब इसमें आपको बहुत अच्छे से ये बताता है। जैसे ये आप डेली का रूटीन आपका क्या रहा, क्या एक्टिविटी रही, वो सब आप देख सकते हैं। उसके अलावा आपका सैमसंग हेल्थ जो एप्लीकेशन है इसमें आपको सारा कुछ मिल जाएगा। जैसे आप देख सकते हैं, शुरुआत से मैं आपको दिखाऊं, ये टोटल आज का मेरा है, ये ये मेरा वॉकिंग है और ये दूसरी एक्सरसाइज कोई रहेगी उसका आ जाएगा। ये मेरा स्लीप का है कि आज मैं कितनी देर सोया हूँ, कुल मैं तीन घंटा चवालीस मिनट की नींद मैंने ली है, दो बज के बाईस मिनट से छः सुबह छः बजे तक। उसके बाद में ये स्लीपिंग स्कोर भी दिखाता है, एक्चुअल स्लीप टाइम और कितनी देर आप किस तरीके से सोए हैं, क्या रहा है आपका नींद, आपने कैसी ली है, आपका परमानेंट ये हार्ट बीट को, ब्लड प्रेशर को भी मॉनिटर करता है, हार्ट रेट को भी आपके मॉनिटर करता है। स्ट्रेस लेवल आप इसमें अपना चेक कर सकते हैं, जो ये खुद भी ऑटोमेटिक पे लगा देंगे, बराबर ट्रैक करता रहता है। ये ऑक्सीजन लेवल का है, ऑक्सीजन लेवल आपने क्या क्या खाया है वो फूड अगर आप इसमें एंट्री कर देंगे तो वो बता देगा कि कितना कैलोरी आपने ली है। और ये पानी पीने का अलर्ट रहता है, टारगेट जो आप सेट कर ले वो आपको बताता रहेगा। फिर ये एक फ़ीचर है जो आप अपने किसी फ्रेंड के साथ में जो इस वॉच को यूज करता हो उसके साथ में कोई चैलेंज या कुछ कर सकते हैं। ये महिलाओं के लिए अलग से फीचर दिया गया है। बाकी इसमें बहुत सारी आपको एप्लीकेशंस मिल जाती हैं इनबिल्ट, और बाकी आप अपने पास से फ़ोन से इसमें डाउनलोड भी कर सकते हैं। ये आप देख सकते हैं कैलकुलेटर जैसे मैं यूज करता हूँ, इसमें ये कैमरा कंट्रोल है, वॉइस का एक रिकॉर्डर दिया हुआ है। उसके बाद में अपने अलार्म, ईमेल, म्यूज़िक और ये फ़ोन की गैलरी एक्सेस कर सकते हैं। अगर आपका फ़ोन कहीं खो जाता है तो उसको भी आप इससे ट्रैक कर सकते हैं। कैलेंडर दिया हुआ है इसमें, आप अपनी कॉन्टैक्ट लिस्ट पूरा एक्सेस कर सकते हैं। वेदर आप देख सकते हैं क्या है, कैसे है, वेदर का क्या हाल है। बिक्सबी का सपोर्ट मिल जाता है इसमें।
और सैमसंग का ये गलेक्सी स्टोर भी है जिससे आप दूसरी एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। सैमसंग हेल्थ है, इसमें आपके पूरी एक्टिविटी रिकॉर्ड रहती है कि क्या क्या आपका रहा, कैसे कैसे आपने क्या एक्सरसाइज की, क्या खाया, क्या पिया, वो आप ट्रैक कर सकते हैं। यहाँ से आप किसी को भी फ़ोन कॉल कर सकते हैं, ये उसका फीचर है। आप ब्लूटूथ के थ्रू भी इसमें कॉल्स रिसीव कर सकते हैं। और अगर आपका फ़ोन स्विच ऑफ है और आपके फ़ोन में ई सिम का सपोर्ट है, तब भी आप किसी से कॉल पे बात कर सकते हैं, रिसीव भी कर सकते हैं और डायल भी कर सकते हैं। दोनों फीचर इसमें हैं। अगर आपके फ़ोन में ई सिम सपोर्ट, आपका जो ऑपरेटर है वो ई सिम को सपोर्ट नहीं करता है, तो इसमें आपको वो फंक्शन नहीं मिलेगा, आप नहीं यूज कर पाएंगे। अगर आप ये सोच रहे हैं कि मैं कोई भी सिम यूज करता हूँ और इस वॉच को ले लूँ, तो वो आपके लिए घाटे का सौदा होगा। फिर आप ब्लूटूथ वर्जन लें, ब्लूटूथ की रेंज जितनी रहेगी उतने में आप इस घड़ी से बात कर सकते हैं। इस वॉच से आप इसमें काफ़ी सारे आपको वॉच फेसेस मिल जाते हैं जिनका आप अपने तरीके से यूज़ कर सकते हैं, जो आपको अच्छा लगे। जैसे मैं ये यूज करता हूँ अक्सर। इस पे बैटरी की खपत कम होती है, कम बैटरी खाता है। और एक ये मेरा favourite है जिसको मैं यूज करता हूँ अधिकतर। तो वॉच फेस आप अपने हिसाब से कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं और काफ़ी सारे वॉच फेसेस आपको मिल जाएंगे। सैमसंग वेयरेबल ऐप आपको डाउनलोड करनी पड़ेगी अपने फ़ोन में, उसके साथ में ये सपोर्ट करता है। उसमें आप वॉच फेस डाउनलोड कर सकते हैं। ये आपका एक्टिविटी का पूरा है, आज की एक्टिविटी जैसे मेरी क्या है तो वो यहाँ पर पूरा दिखा देगा। 300 कैलोरी मैंने बर्न की है, ये एक्टिविटी है, वर्कआउट इतना मैंने किया हुआ है। और बाकी वेदर आप चेक कर सकते हैं, म्यूजिक सुन सकते हैं। Build Quality काफ़ी अच्छी है वॉच की। तीन महीने तक मैंने यूज किया, बस मुझे एक ही इशू इसमें लगा कि अगर आप इसका डेटा चालू रखते हैं, इसमें आप फ़ोन का डेटा यूज कर सकते हैं क्योंकि ई सिम इनबिल्ट है, तो आप इसमें सर्फिंग, ब्राउजिंग भी कर सकते हैं। ब्राउजिंग करने के लिए आपको फ़ोन से कनेक्टेड रहने की ज़रूरत नहीं है, ई सिम सपोर्टेड है। आपका फ़ोन ऑफ है, ब्लूटूथ से कनेक्ट है या नहीं है, उसकी कोई भी समस्या नहीं है। आप आराम से इसमें कुछ भी ब्राउज़र डाल करके ब्राउज़ कर सकते हैं। काफ़ी सारे मोड इसमें दिए हुए हैं। ये काफ़ी फंक्शन है जिसमें ये नाइट मोड है, do not disturb है, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले है, सेटिंग्स का है, थिएटर मोड है, ब्राइटनेस के लिए दिया हुआ है, वाईफाई से भी ये कनेक्ट हो जाती है, ब्लूटूथ से आप अपने हेडफोन, ब्लूटूथ हेडफोन कनेक्ट करके आप बात कर सकते हैं। बाकी आप देख रहे होंगे इसमें एल टी ई नेटवर्क आ रहा है। इस वॉच की सबसे अच्छी मुझे Build Quality लगी। डिस्प्ले में इसके गोरिल्ला ग्लास का यूज किया गया है। बाकी काफ़ी सारी एप्लीकेशंस का सपोर्ट इस पे मिलता है। सबसे अच्छी बात यह है कि आप इसमें म्यूज़िक स्टोर कर सकते हैं और अपना ब्लूटूथ हेडफोन लगा करके आप म्यूज़िक सुन सकते हैं। बाकी स्पॉटिफाई वगैरह भी आप डाउनलोड कर सकते हैं और अमेज़न का जो आता है म्यूज़िक वाला ऐप, उसको डाल करके आप यूज कर सकते हैं। ये चैलेंज में आप अपने किसी साथी को, नेबर को चैलेंज एक्सेप्ट कर सकते हैं, उसके साथ में कर सकते हैं क्या आपका रहा। मील्स का आप इसमें डाल सकते हैं, क्या आपने खाया, कितना खाया, क्या कैलोरी खाई, उसके बाद में क्या एक्सरसाइज करना है आपको वो कैलोरी बर्न करने के लिए। ये सारे फंक्शंस इस वॉच में मिल जाते हैं। और सबसे अच्छी बात यह है कि अगर आप इसको फ़ोन से नहीं कनेक्टेड रखना चाहते हैं, अक्सर होता यह है कि आप जब फ़ोन भी आपके पास में है और वॉच भी है तो दोनों पर एक साथ रिंग आती है। आपके वॉच में भी रिंग आएगी और आपके फ़ोन पर भी आएगी। तो आप चाहें तो इसको ऑफ़ कर सकते हैं। मैं इसको यूज करता हूँ, अधिकतर मैं बाइक पे यूज करता हूँ। बाइक पे काफ़ी यूज़फुल है। बाइक जब आप चलाते हैं तो फ़ोन की रिंग कभी-कभी नहीं सुनाई पड़ती है, लेकिन अगर ये वॉच मैं वेयर किया हुआ हूँ तो मुझे पता चल जाता है किसी का कॉल आ रहा है, अर्जेंट कॉल है, तो उसको मैं रिसीव कर सकता हूँ। और अगर कोई नोटिफिकेशन आता है, कोई व्हाट्सएप मैसेज आ गया या कुछ आ गया, तो भी आप ऊपर से रीड कर सकते हैं। इस वॉच से इधर से आप ऐसे करेंगे तो आप रीड कर सकते हैं, या जैसे ही आप वॉच को पहन रखे हैं और हाथ घुमाएंगे, अपनी फेस की तरफ करेंगे वॉच को, तो वो नोटिफिकेशन आपको ऑटोमेटिकली दिख जाएगा। अगर आपको रिप्लाई करना है तो आप यहीं से रिप्लाई भी कर सकते हैं वॉच से।
काफ़ी सारे फंक्शंस हैं, एक डिटेल वीडियो में बाद में बनाऊंगा क्योंकि ये मेरा पहला रिव्यू है मेरे चैनल पर, तो कुछ कमियां भी रही होंगी। अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो कमेंट करें, लाइक करें और शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी से मुझे पता चलेगा कि आप लोगों को मेरा काम किस तरीके का लग रहा है, मुझे आगे करना है या नहीं करना है। तो ये है वॉच। तो अगर दोस्तों इसके प्राइस की बात करें तो इस पे जो प्राइस मेंशन है वो thirty nine thousand five hundred mention है, बट ये उस समय मुझे मिली थी लगभग तेईस हज़ार रुपये में, बाईस हज़ार नौ सौ नब्बे में मुझे मिली थी और मैंने रिलायंस डिजिटल लखनऊ से परचेज़ की थी। पेटीएम का और एसबीआई क्रेडिट कार्ड का भी ऑफ़र था, जो सारा ऑफ़र लगा करके दोनों कंबाइन करके मुझे ये बाईस हज़ार नौ सौ नब्बे में पड़ी थी। इसको मैं लगातार तीन महीने से यूज़ कर रहा हूँ दिन रात, और अभी तक मुझे कोई इशू इसमें फेस नहीं हुआ है। इशू केवल एक ही है, अगर आप इसका मोबाइल डेटा चालू करके रखते हैं तो बैटरी बैकअप एक दिन का ही आपको मिलेगा। बैटरी बैकअप के मामले में थोड़ा कमज़ोर है, बाकी सारी चीज़ें इस वॉच की बहुत ही अच्छी हैं। बहुत प्यारा डिस्प्ले है, एमोलेड डिस्प्ले दिया हुआ है।